Good morning students, my name is Anirudh and I am from Adarsh Senior Secondary School Khai shergarh. हमारा नाइन्थ क्लास का साइंस का चैप्टर चल रहा है फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, यानी कि जीवन की मूलभूत इकाई। तो आज इसका जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको हिंदी में अंतर्द्रव्यी जालिका कहा जाता है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम ई आर बी लिख देते हैं, ठीक है। अब इसकी डिस्कवरी किसने की थी, यानी कि इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज की थी पोर्टर ने, ठीक है। पोर्टर कब की थी? 1942 के अंदर। चलिए अब देख लेते हैं कि ये क्या है और इसके फंक्शन क्या-क्या हैं। तो कल मैंने आपको बताया था न्यूक्लियर, न्यूक्लियस के बारे में और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में, ठीक है। तो कल हमने किया था कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, यानी कि जो केंद्र के चारों तरफ झिल्ली होती है, वो दोहरी परत वाली होती है और जिसके बीच में कुछ छेद होते हैं, ठीक है। यानी कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इट इज़ डबल लेयर्ड। तो इसकी जो आउटर लेयर होती है, यानी कि जो बाहरी परत होती है, इसके साथ क्या जुड़ा रहता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। जो बाहर आपको इस तरह की ये जो स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, ये क्या है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी कि अंतर्द्रव्यी जालिका। अब क्या होती है देख लेते हैं। It is present in all eukaryotic cells. जितनी भी यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं उन सभी में ये उपस्थित रहता है। It is consist of flattened membrane bound sacs called cisternae, यानी कि ये बिल्कुल चपटी थैलीनुमा नलिकाओं से बनी होती, नलिकाओं से बनी होती है। यानी कि कहने का मतलब कि इसकी जो स्ट्रक्चर है वो कैसी होती है, नलिकाओं की तरह, यानी कि बिल्कुल जो पतली नलिका होती है उसकी तरह इसकी स्ट्रक्चर होती है और ये मेम्ब्रेन से कवर रहती है, यानी कि इसके ऊपर झिल्ली उपस्थित रहती है, ठीक है। आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा ये जो स्ट्रक्चर है ये बिल्कुल क्या है, फ्लैट, यानी कि नलिकाओं जैसी आकृति आपको यहाँ पे नज़र आ रही होगी। It remains bounded with the nuclear membrane, यानी कि ये न्यूक्लियस की जो आउटर मेम्ब्रेन होती है उसके साथ ये जुड़ा रहता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है वो दो तरह का होता है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम एस ई आर भी कह देते हैं, चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका। और दूसरा जो टाइप है इसका वो है एंडो, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम आर ई आर भी लिख देते हैं, यानी कि खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका। अब स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है, चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका। आपको यहाँ स्ट्रक्चर को थोड़ा ध्यान से देखना चाहिए। यहाँ पर कुछ डॉट्स लगी हुई हैं, जिन ये जो ग्रेनुलर स्ट्रक्चर है, यानी कि जो राउंडेड स्ट्रक्चर है, इनको कहा जाता है राइबोसोम, ठीक है। और ये पूरी स्ट्रक्चर किसकी है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की। तो जहाँ पर राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होते, यानी कि राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का वो पार्ट जहाँ पर राइबोसोम उपस्थित नहीं होते हैं, वो पार्ट एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का कौन सा पार्ट होता है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
यानी कि where ribosomes are not present ठीक है? तो जहाँ पर राइबोसोम उपस्थित नहीं है, वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या अंतर्द्रव्यी जालिका जो होती है, वो चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका कहलाती है। ओके? तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फ़ंक्शन क्या है, यानी कि इसके कार्य क्या है? इसका काम होता है फैट्स बनाना, यानी कि वसा बनाना, लिपिड्स बनाना, प्रोटीन बनाना, ठीक है? इसमें से कुछ लिपिड और प्रोटीन जो होते हैं, वो सेल मेम्ब्रेन को बनाने का काम करते हैं, यानी कि जो यहाँ पे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर लिपिड्स और प्रोटीन बनेंगे, ठीक है, उनका काम क्या है? कुछ का काम है सेल मेम्ब्रेन को बनाने में हेल्प करना, यानी कि जो कोशिका झिल्ली होती है उसको बनाने में हेल्प करना। दूसरा, कुछ हार्मोन्स भी जो प्रोटीन्स होते हैं वो कुछ हार्मोन्स के रूप में काम करते हैं, कुछ एंजाइम के रूप में काम करते हैं। दूसरा जो है वो है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब जैसे हमने बात की कि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कौन सा होता है जहाँ पर राइबोसोम प्रेजेंट नहीं होते हैं, यानी कि राइबोसोम उपस्थित ना हो, तो वो कौन सा है? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और अगर जहाँ पर राइबोसोम प्रेजेंट है, यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जिस पोर्शन पे राइबोसोम प्रेजेंट है, राइबोसोम उपस्थित है, तो वो राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यानी कि जो राइबोसोम्स हैं वो क्या करते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के सरफेस को, यानी कि इसकी सतह को खुरदरा बना देते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसको कहा जाता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका। काम क्या है? अब राइबोसोम यहाँ पे उपस्थित होते हैं तो राइबोसोम का मेन फ़ंक्शन क्या होता है? राइबोसोम का काम होता है प्रोटीन सिंथेसिस करना, ठीक है। यानी कि यहाँ पर क्या बनता है? प्रोटीन संश्लेषित होता है, यानी कि प्रोटीन बनाया जाता है। और ये प्रोटीन बनाने का काम कौन करता है? राइबोसोम्स। ओके, तो अब देख लेते हैं ओवरऑल, यानी कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, चाहे वो स्मूथ है चाहे वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, तो ये दोनों मिलकर इनका जो मेन फ़ंक्शन है वो क्या है? It is transport channel of material. यानी कि ये क्या होता है कि जितना भी मटेरियल यहाँ पर बनता है, ठीक है, तो उसको सेल्स के अलग अलग पार्ट के अंदर, यानी कि साइटोप्लाज्म के अंदर जितनी भी सेल ऑर्गेनलीज हैं या साइटोप्लाज्म के डिफरेंट पार्ट्स हैं, उनके अंदर जो भी मटेरियल का जो ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है, यानी कि जो पदार्थों का परिवहन किया जाता है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है, तो वो सारा काम किसके द्वारा किया जाता है? वो किया जाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा, यानी कि अंतर्द्रव्यी जालिका के द्वारा। ओके, तो अभी हमारा टॉपिक रहता है राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स क्या होते हैं? These are very small in structure. Ribosome जो होते हैं वो क्या होते हैं? स्मॉल इन स्ट्रक्चर, यानी कि इनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो काफ़ी छोटी होती है।
शेप में कैसे होते हैं, आकृति में कैसे होते हैं? तो ये आकृति में गोलाकार होते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, ठीक है, गोलाकार आकृति के अंदर है। आइदर फ्री और अटैच्ड विद आर ई आर, यानी कि हो सकता है कि ये साइटोप्लाज्म के अंदर यानी कि कोशिका द्रव्य के अंदर मुक्त रूप से उपस्थित हों, यानी कि किसी भी कोशिका अंगक के साथ ना जुड़े हों, किसी भी सेल ऑर्गेनली के साथ ये ना प्रेजेंट हों, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। और ये भी हो सकता है कि ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़े रहें, ठीक है, जैसे हमने अभी पढ़ा है कि अगर ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़े रहते हैं तो हम उस तरह के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को क्या बोलते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। किससे बने होते हैं राइबोसोम? राइबोसोम जो है वो basically composed of RNA and proteins, ठीक है, यानी कि ये किससे बनते हैं, आरएनए और प्रोटीन से बने होते हैं। अब मेन फंक्शन क्या है राइबोसोम्स का? राइबोसोम्स का मेन फंक्शन है साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस, ठीक है, actually it is a site of protein synthesis, यानी कि जो प्रोटीन बनने का काम है, प्रोटीन संश्लेषित होने का जो काम है, ठीक है, वो कहाँ पे होता है, वो राइबोसोम्स के अंदर होता है। आज के लिए बस इतना ही। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो मैं वीडियो के लास्ट में डाल दूंगा, और इससे रिलेटेड जो भी होमवर्क है वो हमारे स्कूल की app Adarsh senior secondary school Khai Shergarh के नाम से, तो उस ऐप पर आपको मिल जाएगा। तो वहाँ से आप नोट डाउन करें, नोटबुक के अंदर नोट डाउन करें, उनके आंसर्स राइट करें और उनको अच्छे से लर्न की करें। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.